हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और आज सैटरडे था तो मैं सुबह सुबह थोड़ा सा गाड़ी लेके निकला था। वैसे कुछ काम नहीं था, बस मैं फास्टैग का अपडेट लेने गया था। और अभी मैं एन एच थर्टी पे हूँ, दीदारगंज में, और यहाँ से मैं कंकड़बाग की तरफ जा रहा हूँ। तो अभी सुबह का टाइम है तो आप लोग देख सकते हो रोड थोड़ा फ्री फ्री सा लग रहा होगा आपको, क्योंकि अभी सात बज रहे हैं सुबह के सवा सात, और इस पर रॉन्ग वे पे भी आपको आराम से लोग मिलेंगे आते जाते। तो आप लोगों को काफ़ी संभल के चलना होगा। बस ये नाम का ही एन एच रह गया है। रोड पे दोनों साइड आपको पार्किंग बना हुआ मिलेगा, देख सकते हो लाइन से ट्रक्स लगे हुए दिख रहे होंगे, continue back to back back to back. तो इनका क्या रूल है नहीं है वो तो पता नहीं, बट इसका हालत कुछ ऐसा ही रहता है। और अगर आप बिना जाम में फंसे यहाँ से निकल गए हो तो ये आपका अच्छा किस्मत है, उसके सिवा और कुछ नहीं है। और सुबह के टाइम पे ये रोड फ्री रहता है। ये देख सकते हो पटना सिटी वाला टर्न आया था अभी। यहाँ पे बाईपास थाना भी है और टाटा का वर्कशॉप भी है एक अंदर में जाके। तो आप काफ़ी लकी रहोगे तभी आप लोग इतना फ्रीली इस रोड पे जा पाओगे, नहीं तो आप लोग को बख्तियारपुर से दीदारगंज आने में जितना टाइम लगता है उससे दुगना टाइम दीदारगंज से कंकड़बाग साइड आने में लग जाता है। और जब मैरीन ड्राइव बन जाएगा कंप्लीट, दीदारगंज से सीधे कनेक्ट हो जाएगा मैरीन ड्राइव, तो माइट भी थोड़ा सा अच्छा हो जाए ट्रैफिक, बट अभी के लिए तो आप लोगों को काफ़ी मशक्क़त करना ही पड़ेगा। ये देख सकते हो मैं बिग हॉस्पिटल के पास आ गया हूँ। ये रोड जो राइट साइड में दिख रहा है बिग हॉस्पिटल जाता है, यहाँ से भी आप लोग जा सकते हो। और ये आ गया बस स्टैंड, लेफ्ट साइड में जो अब टर्न आने वाला है उससे आप सीधे बस स्टैंड जा सकते हो। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जाम लगता है इस टर्निंग के वजह से। और मेट्रो का काम तो काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, जिसके चलते भी अभी करंटली काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है रोड पे, बट जब बन जाएगा तो हो सकता है कि हम लोग उसको ज़्यादा एंजॉय कर पाए। ये देख सकते हो साइड में आप राइट हैंड साइड मेट्रो का पूरा काम कितना तेज़ी से चल रहा है। नेक्स्ट ईयर ये वाला लाइन चालू होने का पूरा उम्मीद है इलेक्शन से पहले। आई गेस अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 25 मार्च का डेट है, तो रफली अब एक साल बचा है जिसमें आपका बस स्टैंड से मलाही पकड़ी तक ये चालू हो जाएगा।
और ये देख सकते हो कैपिंग सब जगह हो चुका है। काफ़ी तेज़ी से हो रहा है काम, वो तो देख के समझ में आता ही है हम लोग को। अगर आप भी गुजरोगे यहाँ से तो आपको भी लगता होगा कि हर एक महीने के बाद जाओ तो बहुत ज़्यादा अपडेट दिख जाता है। और यहाँ पे देख सकते हो अब लेफ़्ट साइड में जो बिल्डिंग आ रहा है उसका नाम ज्ञान गंगा है। तो पहले यहीं पे एक यू टर्न हुआ करता था, जिससे हम लोग काटी फैक्ट्री वाले रोड में उतरते थे, लेकिन अब उसको बंद कर दिया गया है क्योंकि मेट्रो का काम के चलते हर जगह बैरिकेटिंग कर दिया जाता है, जैसा आप लोग देख पा रहे हो राइट हैंड में। अब तो दोनों साइड से घेरा हुआ है मेट्रो के बोर्ड से रोड को। और ये देख सकते हो कुछ लोग खतरों के खिलाड़ी होते हैं, छड़ लेके जा रहे हैं विदाउट कोई वार्निंग साइन। ऐसे रूल बोलता है कि आपको रेड कलर से उसको बांधना होता है ताकि दूर से दिख जाए। तो अगर आप लोग भी कभी इस तरह का कुछ लेके जा रहे हो तो इस चीज़ का ध्यान रखा करो। और ये पूरा का पूरा एन एच थर्टी ही पे हूँ मैं अभी भी। ये देख सकते हो यहाँ पे अब राइट साइड में नब्बे फीट आएगा। मैं जगनपुरा आ गया हूँ, नब्बे फीट पीछे छूट चुका था। तो आगे से अब यू टर्न लेना है मुझे। तो अब अगला यू टर्न के लिए अगर आप लोग टनल में नहीं जाना चाहते हो तो आपको रामकृष्ण नगर जाके यू टर्न लेना पड़ेगा। Thanks for watching. Subscribe for more videos like this.